नमस्कार, मैं हूं गुरमेज राणा और आप देख रहे हैं Navtej TV दंगल Rajasthan का। Rajasthan की प्रत्येक विधानसभा क्षेत्रों से हमने आप लोगों से लोगों को रूबरू करवाया। जनता की राय प्रोग्राम में जनता ने क्या कहा, किस विधायक को जीत हासिल करवाएगी जनता या फिर किस पार्टी के विधायक को जनता विधानसभा में भेजेगी। तो फिलहाल इस वक्त अलवर ग्रामीण क्षेत्रों में मौजूद हैं और गांव है अकबरपुरा। गांव की जनता के साथ में बातचीत करेंगे, वो क्या कहती है इसके विषय में, किस मुद्दे को लेकर यहाँ पर जो है चुनाव लड़ा जाता है, या यूं कहें कि जो नेता लोग हैं चुनावी वादे करते हैं किन मुद्दों को लेकर, क्योंकि अक्सर पानी की समस्याएं देखी गई हैं। क्या नाम आपका जी?
बाबूलाल मीणा। बाबूलाल मीणा यहाँ से ऐसा हमारे मंत्री महोदय ने बहुत काम कराए। पहले मंत्री थे टीकाराम जूली जी, इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, कोई ऐसी समस्या छोड़ी नहीं है गांव की। यहाँ पे पानी की भी, भी है और स्वास्थ्य की भी है और ये कानून की व्यवस्था भी, यहाँ सब सब ढांचे अच्छी तरह से इन्होंने चलाए हैं और सब सुविधाएं हैं यहाँ। बड़ा हॉस्पिटल है यहाँ, कई बिस्तरों वाला, और थाना भी खुलवा दिया हालपुर में। और हमारे जो पानी की व्यवस्था और भी सुंदर कर दी, टंकी ऊपर फाड़ भी बनवा दी, घर घर में नल पानी टाइम से पहुंच रहा है, स्वास्थ्य बढ़िया है। बस समस्या है तो दो ही समस्या है यहाँ, एक तो आवारे पशुओं की, एक बंदरों की, बस इसके अलावा कोई समस्या नहीं छोड़ी मंत्री महोदय ने।
आपके विधायक ने इतने काम करे, क्या आप लोगों ने ये समस्या बताई नहीं उनको?
हाँ बिल्कुल, पहले बताई थी जो उन्होंने बिल्कुल हल कर दी प्रत्येक समस्या को, घर घर जा करके, हर वार्ड में पहुंच करके और तमाम समस्या उन्होंने फीड करा के सही सरल कर दिया उनको। बिल्कुल अब ऐसी कोई समस्या नहीं छोड़ी मंत्री महोदय ने। हर गांव गली में रोड, पानी की व्यवस्था और स्वास्थ्य के लिए भी उन्होंने बहुत अच्छा और बड़ा हॉस्पिटल बना दिया। यहाँ तीस गाँव लगते हैं अकबरपुर पे, कम से कम तीस गाँव का अड्डा है अकबरपुर है जहाँ खड़े हो आप अपन लोग, जंक्शन कह सकते हैं।
जंक्शन कह सकते हैं इसको।
हाँ जंक्शन समझो तो तीस गाँवों की मूलभूत समस्या इन्होंने ऑटोमेटिक अपने कार्यकाल में बंद करा दी और कोई ऐसा काम रहा नहीं है।
बीजेपी प्रत्याशी हैं जयराम जाटव, क्या लगता है वो भी मंत्री रह चुके हैं, ये भी मंत्री हैं मौजूदा, तो क्या लगता है दोनों में टक्कर कांटे की है?
देखो कांटे की टक्कर हम नहीं कह सकते, एक तरफा ही चुनाव है, एक तरफा ही चुनाव है ये। कांग्रेस सौ परसेंट जीतेगी और भारी बहुमत जीतेगी यहाँ, और राज, Rajasthan में जीतेगी, यहाँ की नहीं करा, यहाँ तो जीतेगा जीतेगा। दूसरी बात, स्वभाव में बड़ा अंतर है टीकाराम जी जूली के मंत्री महोदय के में और जयराम जाटव के में। वो ऊट पटांग कुछ भी बोल देते हैं और उनके उनके जो वो है पर्सनल जो कार्यकर्ता मैन उनको भी डपट देते हैं वो लोग। वो राजशाही प्रवृत्ति का आदमी है, इसलिए उनसे सभी यहाँ चिढ़ रहे हैं। बाकी हमारे जो मंत्री महोदय का स्वभाव बड़े लायक ही है, आप कैसे भी बोल लो, कहीं भी बुला लो, उपलब्ध है।
टीकाराम जूली भी आज पूरे खूब सुर्खियों में रहे हैं, घोड़े गधे जो जनता को उन्होंने बोला है, आज हमने हेडलाइन भी देखी दैनिक भास्कर की।
बिल्कुल सही बोले हैं वो, बिल्कुल सही बोले हैं। पहले गुमराह जो कार्यकर्ता मैन थे उनका काम नहीं होते थे, वो जो आगे जो हेडलाइन में रहते थे, आगे रहते, उनको उन्होंने गोदी में बैठा लिया। उन्होंने बिल्कुल पक्की और सच्ची बात कही जो कही और वो दिल से कही उनकी बात, उससे हम कायल हैं उनके, और लोग भी उनसे ज्यादा ज्यादा जुड़ रहे हैं इस बात।
चलिए आप लोगों को बता देना चाहेंगे कि अलवर ग्रामीण से कांग्रेस पार्टी की तरफ से मौजूदा विधायक व मंत्री टीकाराम जूली जो कि प्रत्याशी है कांग्रेस से, और बीजेपी पार्टी की तरफ से जयराम जाटव को टिकट दिया गया है, उन पर जो दाव खेला गया है। सबसे बड़ा ट्विस्ट इस कहानी में यह है कि जो तीसरी निर्दलीय जो प्रत्याशी है वो जयराम जाटव की बेटी है, मीना जाटव है।
बेटी है, बेटी चुनाव लड़ रही है, बेटी, हाँ हाँ, मीना जाटव।
और मीना जाटव से भी हमारी बातचीत हुई, उन्होंने कहा कि मैं आ, उनके खिलाफ चुनाव लड़ रही हूं, लोकतंत्र है, मुझे लड़ने का हक है। हालांकि कल वो बहुत सी बातों का खुलासा करेंगी लाइव होकर मीडिया के सामने। तो और भी लोगों से बातचीत करते हैं। आपका क्या नाम है सर?
बनवारी लाल साहब।
बनवर, क्या ला, क्या लगता है आप लोगों को कि जो समस्याएं हैं आपके गांव की, टीकाराम जूली के द्वारा कुछ दुरुस्त की गई?
हमारे यहाँ पर जितनी भी समस्याएं हैं सारी दुरुस्त की गई। लाइट हो चाहे पानी हो चाहे कुछ भी समस्या हो, सारी समस्याओं का निर्माण हुआ है यहाँ पर। हमारे यहाँ देवनारायण मंदिर है बारह के अंदर, वहाँ भी आठ करोड़ का काम दिया सब। हर जगह उन्होंने काम दिया, कहीं भी कोई कमी, काम की कमी नहीं छोड़ी सब। हर गली मोहल्ले को सबको दुरुस्त कराया
तो सड़कें फिर टूटी कैसे फिर रही हैं जहाँ से हम गुजर के आए?
सब। वहां से कहीं जे जे वी एन का जो काम चल रहा है ना, इसकी लाइन है जेसीबी से ठेकेदारों ने करी है सभी, ये हुआ सब।
टेंडर दे दिए गए हैं लेकिन ठेकेदारों की कमी है जी।
हाँ, ठेके ठेकेदारों कमी सब।
जी यहाँ से मैं आपको बता दूं, नहीं, जो वो जो भाजपा के जो प्रत्याशी, जो भाजपा के प्रत्याशी हैं हमारे जयराम जाटव जी, वो एक नंबर के ईमानदार, एक नंबर के मर्द आदमी है। जो बात कह देते हैं उन पर खरा उतरते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जयराम जी ने जो पहले भी जो विकास कार्य किए थे उनकी सराहना हम कर नहीं सकते। बहुत अच्छे विकास कार्य उन्होंने किए। जो यहाँ के हमारे लोकल कैंडिडेट है जयराम जी, जयराम जी यहाँ के सौ परसेंट चुनाव जीतेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो उनकी लड़की जो चुनाव लड़ रही है वो यहाँ के जो प्रतिद्वंदी हैं वो कुछ भी उनको उनको बहका रखा है, मगर उनको बैठा लिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। लड़की भी उनकी ये नहीं है कि भाई विरोध कर रही है, मगर उनका कुछ घर का आपस का मामला है, उसको सुलझा लेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। पर जय जो हमारे यहाँ के जो हमारे जो यहाँ के जो प्रत्याशी हैं जयराम जी, जो वो कह देते हैं ना भाई, जयराम जी का ऐसा रहा है आज तक, जो उन्होंने कहा है वो उन्होंने पूरा किया है, ऐसा नहीं है कि उन्होंने पूरा नहीं किया।
तो आज भी उनकी छवि बरकरार है क्या?
हंड्रेड परसेंट मैं ये कह रहा हूँ, पूरा की पूरी छवि आज ही बरकरार है।
जी बिल्कुल है इसमें।
एक एक करके सभी के पास में आएंगे जी।
सर ऐसा है, बोलने में सुनो बात, आप जो स्पष्ट कहता हूँ मैं, आज वो ऐसे बोलता है बड़े ब्राह्मण हम मजदूर में वोट दे रहे हैं, हम राम राम करके राजी नहीं है लोग, इस ऐसे भाषा को वो इस्तेमाल करता है। वो तो वो तो मजबूरी है इनकी, इसलिए हमें वोट दे रहे हैं। राम राम नहीं करते हो तो जब वो बच्चे का नहीं हुआ तो हमारे खाएंगे होगा वो जनता का।
एक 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 करके सभी की बात सुनी जाएगी, लाइव चल रहा है, एक एक सभी की बात सुनी जाएगी।
जो अपने बच्चे का नहीं कर सके
जो अपने बच्चों का नहीं हुआ वो किसका होगा?
हम, हम तो सब
देखो हमारे यहाँ है भाई बाबू, हमारे यहाँ जो मेन मुद्दा है, एक तरफ अहंकार है, एक तरफ व्यवहार है।
बस ये है मेन।
दो बातों पे हमारा मत जाएगा, हम व्यवहार की तरफ जाएंगे, अहंकार की तरफ नहीं जाएंगे।
टीकाराम जूली की
विकास की बात कहें तो विकास व्यक्ति
भंवर, भंवर जितेंद्र साहब और जूली साहब दोनों का बहुत अच्छा रोल रहा है।
व्यक्ति का तीन तरह से सम्मान होता है। पहला तो उसका व्यवहार है, उससे मत मिलते हैं। दूसरा उसका कार्य है, उससे मत मिलते हैं। और तीसरा उसका संपर्क है। जूली जी का घर घर में संपर्क है। पांच साल में जितना विकास किया है उन्होंने, शायद अलवर जिले में किसी भी, किसी ने भी किया हो, इतना विकास किया है, इसको चमन बना दिया। और उनका ये कहना है कि अब तक जो मैंने किया है मेरे दिल से किया है, और जो कम रह गए हैं अगली बार मैं आया तो इस जो क्षेत्र है इसमें आपका नाम रहेगा अलवर ग्रामीण का।
बिल्कुल
चलिए जी बताएं।
जी सर।
जयराम जाटव भी आ, काफी समय से राजनीति में हैं, क्या लगता है आपको?
देखो जयराम जाटव जो ब-, बहुत दिन से रहा था, पर वो सीमित दायरे में रहा, उसने आ-, आम जन को नहीं, ये छत्तीस का, छत्तीस कौम का लीडर है जय टीकाराम जूली जी, छत्तीस कौम को साथ लेकर चलता है और छत्तीस कौमों को मानने वाला आदमी है ये टीकाराम जूली। ये कोई भेदभाव नहीं है, साथ सभी जातों को बरोबर से मानता है। वोट दिए हैं उसके बाद में भी उन्होंने विपक्ष के भी काम किया है।
चलिए आप बताएं।
हाँ जी, मैं दीपचंद जाटव, ग्राम खेड़का, पोस्ट अकबरपुर, जिला अलवर, राजस्थान का रहने वाला हूँ। भाई साहब, उसके अंदर इतना अहंकार है कि जयराम जी के अंदर, मैं भी जाटव ही हूँ, जाटव समाज से हूँ।
इसके अंदर
वो जाटव समाज का वो कभी ये नहीं सोचते कि मैं, मेरे भी कोई समाज है। एक बात बताओ आप, दो अप्रैल को जब वहाँ बच्चा जल्ला सरपंच का जब झाड़ोली में लड़का मारा गया था, आंदोलन हुआ था, उसमें उसने क्या सहयोग दिया? कुछ सहयोग नहीं दिया। वो जब तक पहुंचा तक नहीं।
जूली जी ने जाकर सबका वहाँ सहयोग किया, सबको संभाला, सब उस टाइम उस टाइम आप एक मिनट एक मिनट आप सुनिए, एक मिनट सुनिए।
उस टाइम वो
मैंने जूली जी को यहाँ, जूली जी को यहाँ बुलाया था स्वागत के लिए। हर आदमी का अधिकार है, आपके पास में कोई भी नेता आ जाएंगे तो आप उनका स्वागत नहीं करेंगे, सम्मान नहीं करोगे? सम्मान करना पड़ेगा आपको, किसी भी पार्टी का हो या कांग्रेस पार्टी का हो, बीजेपी का हो, बसपा का हो, कोई भी कैंडिडेट हो, आपके सामने आएंगे तो आप आदर सत्कार तो करोगे, इज्जत से तो बोलोगे। मैंने उनका जूली जी का स्वागत किया था, उसमें जयराम आए थे। जयराम ने बोला मेरे से, अरे कौन है ये, किसने लगा रखे झंडे, वो है क्या दीपू, दीपचंद जिसे कहते हैं। मैं कहा साहब कहते तो मुझसे दीपू ही दीपचंद, बाकी आपको क्या है, अच्छा नहीं लगा क्या आपको? आप इस चीज से क्यों जल रहे हो? आप अगर पहले आ जाता तो मैं तो आपका स्वागत कर देता और अब भी आपका स्वागत कर दूं। आओ आप, आपकी कमी है, आपकी कमी है। मेरे यहाँ सातु जात बैठती है, मेरे यहाँ दुकान के ऊपर दुकान पे बैठती है, तो आप पचास बार गाड़ी लेकर आए हो, कभी आपने रोक कर गाड़ी ये कहा कि भाई राम राम, कभी आपने राम राम नहीं की। हमें तो इतना ही है कि हमें जूली जी चाहिए, बाकी
चलिए जी बताएं।
ऐसा कुछ नहीं है साहब। जो, जो जयराम जी हैं उस टाइम वो विधायक नहीं थे, इसलिए वो इस, इस, उस टाइम उस टाइम वो पूर्व पूर्व थे, पूर्व थे, ऐसा नहीं है, वो वो पूर्व थे। अरे
आपने बोल लिया, अब इनकी सुनो।
वो वो पूर्व थे, ऐसा नहीं है, नहीं ऐसा कुछ नहीं साहब। जयराम जी जो वादा कर लेते हैं, जूली जी हैं, जूली जी सिर्फ वादा करते हैं, ना कि वो कोई काम करते हैं, सिर्फ वादा कर लेते हैं और कोई काम नहीं करते, मीठा मीठा बोलते हैं और ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ जो जो जयराम जी है उनमें इतना है, वो कह देते हैं उसको कर देते हैं, ये सच्चाई तो ये है।
है ही नहीं, ये अकबरपुर के हैं ही नहीं, ये तो बाहर से आए हैं, ये बाहर से आए हैं यहाँ।
चलिए सभी से, सभी से, सभी से सवाल जवाब होंगे, कृपया शांति से, शांति से, शांति से रहिए सभी।
इसमें मैं आप, आपको बताता हूँ, स्वभाव स्वभाव का बड़ा फर्क है जयराम जी के और जूली जी के। जूली जी की मुस्कान को पचास हजार वोट मिलेंगे, मुस्कान को मैं आपको बताऊं। और इसका जो अहंकार है ना जयराम का, उसको वोट कट जाएंगे। मैं आपको बताऊं पचास हजार वोट तो उसकी मुस्कान को है। कल जो रेला रेला निकला था, चारों तरफ से लेडीज और जेंट्स बाजार में छा गए, चारों तरफ से छज्जाओं से छतों से सबको हाथ जोड़ के राम राम मुस्कान की सबने बाय बाय किया उनको। और इतनी बड़ा रेला निकाला था, आपको पता कटी घाटी से लेकर के ठेठ अपने सचिवालय तक और यहाँ ढाई पेड़ी से लेके और कटी घाटी तक, मतलब रोड जाम हो गए थे इतने, आपको बताओ। और उनके उसमें क्या था, दो हजार आदमी, जब फार्म भरा था, स्वभाव का बड़ा फर्क है, मैंने बता दिया आपको, प्यार का और इनका अहंकार का, बस व्यवहार से वोट मिलते हैं। उसकी मुस्कान को पचास हजार वोट तो मुस्कान को मिलेंगे और व्यवहार तो अलग बात है, मैं आपको बताऊं। और जीत के आएगा हंड्रेड परसेंट हमारे हिसाब से।
जी, क्या नाम आपका? सबसे पहले गोपीचंद, क्या लगता है जो इस वक्त जो सिचुएशन है, कौन भारी है?
गोपीचंद। भारी तो टीकाराम जूली जी है सर, और वो बहुत बढ़िया काम करते हैं। उनका व्यवहार, उनका चरित्र, उनका सब चीज़ ओके, एकदम गुड है। और उन्होंने जो सामाजिक काम किए हैं, जैसे हमारे विकलांगों के लिए Rajasthan गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने, हमारे गहलोत जी ने Rajasthan में पाँच हज़ार स्कूटियाँ बांटी है विकलांगों को, जिससे विकलांगों को बड़ा सहयोग मिला है। क्यों पहले वो आने जाने में दिक्कत होती थी, उन्हें किसी दूसरे का सहारा लेना पड़ता था, अब उन्हें किसी का सहारा नहीं लेना पड़ता और वो अपने स्वयं की आते जाते हैं वो, और न किसी को मजबूर करते हैं कि मेरे को ले जाना, पहले ले जाना पड़ता था, भाई मेरे को यार वहाँ छोड़ दे यार, मेरे से चला नहीं जाता, कोई छोड़ता नहीं था। पर हमारे Rajasthan गवर्नमेंट ने जो काम किया है वो बड़ा सराहनीय किया है, और उन्होंने कहा है कि आगे भी ऐसे ही काम करते रहेंगे हम, आगे भी ऐसे ही चलेगा। और जो विकलांग है और जो गरीब आदमी है उनका हम फुल सहयोग करेंगे और पूर्ण पूर्ण तरह। और हम विकला वि, कांग्रेस सरकार हमारे गहलोत जी के साथ हैं और जूली जी के साथ है, जूली जी की जयकार लगाएंगे, बोल कांग्रेस सरकार की जय।
चलिए, जनता की राय आप लोगों को दिखा रहे हैं, सभी के साथ में वन टू वन होंगे हम, और कुछ पीछे साथी खड़े हुए हैं, इनके साथ में भी आ, जुड़ेंगे, ये क्या कहना चाहते हैं, लेकिन कैमरे के सामने बोलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। जी बोलिए, आप भी बोलिए, आराम से बोलिए, इत्मीनान से बोलिए, आराम से बोलिए, हिलिए मत, झुलिए मत।
आप मैं बताता हूँ, चुप रहे। नहीं, हम एक बात बताओ मेरे को, ये नु कर रहा है कांग्रेस जिंदाबाद, कोई बात नहीं, जीता ने कोई दिक्कत नहीं है, वो कर रहा है नहीं कर रहा है कोई काम, कोई उससे कोई मतलब नहीं है। इकतीस तारीख को देखें क्या होता है, क्या इकतीस होता है, क्या कौन जीता है कौन हारेगा। खूब दम लगा लेना, दबा के दम लगा देना। और ठीक है, वहाँ रामगढ़ से दम लगा, ज्ञान बाबू का लड़का चुनाव लड़ रहा है, वहां तक दम लगा, इतने तक गारंटी है। हरियाणा यहाँ की तो है।
यहाँ की बात कीजिए, अलवर ग्रामीण की। अलवर आप ठीक है, आपसे बात करता हूँ मैं जी, बताइए
मैं क्या बताऊं, मैं तो भीम जय भारत से हूँ।
क्या नाम आपका? ठीक है, बताइए आपका जो कैंडिडेट्स है।
चंद्रशेखर आदमी है ना, हम अपने बिरादरी के साथ हैं, हम कहीं ना जाएंगे क्योंकि हमारे बिरादरी ने बहुत दुख झेला है, हम उनके साथ हैं हमेशा। जय भीम, जय भारत।
चलिए, और भी युवा साथी इनके साथ में बातचीत करना चाहूंगा, थोड़ा सा कृपया थोड़ा थोड़ा शांति से सभी के साथ में आऊंगा, सभी से बातचीत करूंगा। जी आपका क्या नाम?
विश्व बंधु शर्मा।
आ, क्या लगता है कि जिस तरीके के साथ में एक मुकाबला हो रहा है बीजेपी और कांग्रेस के अंदर, तो टीकाराम जूली का पलड़ा भारी इस वक्त या फिर जयराम जाटव की बात करें तो?
अभी तो साहब यहाँ पर जो मुकाबला हो रहा है, आप पार्टी वाइज मत मानो इस मुकाबले को, आप इसको ये मान के चलो कैंडिडेट का मुकाबला हो रहा है आपस में, टीकाराम जूली और जयराम जाटव का। जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं वो भी टीकाराम जूली से प्रसन्न है, वो उनकी तरफ झुक रहे हैं सब के सब, क्योंकि उनका जो व्यवहार है टीकाराम जूली जी का, उसके प्रति सबके इतने लगाव है कि यहाँ से आप यहाँ से कहीं तक भी चले जाएंगे टीकाराम जूली का ही नाम लेंगे सारे। ये है विकास के कार्य, विकास के हर जगह उन्होंने कार्य किए हैं। रात्रि को आप 12 बजे कॉलिंग करो, उन्होंने अटेंड किए मंत्री, मंत्री पद पे रहते हुए। ये नहीं कि जब वो मंत्री एक बार एमएलए के बाद में उन्होंने ऐसा कार्यकाल भी झेला जिसमें 5 साल वो नहीं आए, पर 5 साल नहीं आए जब भी जनता से जुड़ाव उन्होंने खत्म नहीं किया, जनता के पास आते रहे। ये नहीं कि चुनाव आएंगे मैं तभी जाऊंगा, तब भी ये पब्लिक के बीच में रहे और मंत्री बनने के बाद में भी पब्लिक के बीच में रहे और आज भी पब्लिक के साथ में, चाहे रात्रि 12 बजे कॉलिंग करो आप, कितने भी बजे कॉलिंग करते हो, मंत्री जी का फोन उठेगा। बीच में कोई ऐसा रास्ता नहीं है जिसके थ्रू आपको जाना पड़े। मंत्री जी के पास आप डायरेक्ट जा सकते हैं, उनके ऑफिस में जा सकते हैं। मंत्री जी से इस तरीके से बातें होती है। इस, इस क्षेत्र के अंदर से जो लोग बाग मैं देख रहा हूँ, मेरे बुजुर्ग हैं, ये जब बातचीत करते हैं ऐसे लगता है कि अपने बेटे से बात कर रहे हो, कोई अपने भाई की तरह बात करता है, ऐसी कोई अकड़ नहीं है। इसी मुद्दे पे वो जीत हासिल करेंगे।
चलिए और भी स्थानीय लोगों से बातचीत करते हैं। आ, क्या कहना चाहेंगे, किसकी जीत होगी?
जीत तो जूली की होगी, टीकाराम जूली की, और कांग्रेस पार्टी बरकरार है और सरकार भी हमारी रहेगी राजस्थान में। तो
कितनी सीटों से? 300 सीटों से?
तीन सीट नहीं, ग्यारह सीट है यहाँ जिला की और सात सीट का दावेदार हम अलवर विधानसभा का। इसमें क्या है, कभी भी दो हजार चुनाव जीता जयराम ने, जयराम भी अपना है और जूली भी अपना है, पर फर्क का ही है।
वोट किसको जाएगी?
वोट, वोट तो वहां जाएगी, इसकी ना ऊंची खींचेगी ताकड़ी के तरह बोल लो।
किसको जाएगी वोट आपकी?
टीकाराम जूली बार बार में फिर कांग्रेस का झंडा फहराएंगे।
चलिए कुछ लगातार और भी साथियों के साथ में जुड़ते हैं। शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए, आपका इसके विषय में क्या कहना है। अलवर ग्रामीण क्षेत्रों में गांव का दौरा कर रही है Navtej TV दंगल राजस्थान की टीम और आप लोगों तक पल पल की खबर दिखा रही है। कुछ नए खुलासे कल होने वाले हैं नेताओं के विषय में, वो भी आप लोगों को सीधा एक्सक्लूसिव दिखाया जाएगा। आ, क्या कहना चाहेंगे आप, अपने क्षेत्र के अंदर कितना ज्यादा विकास हुआ?
सर जी विकास तो हमारे टीकाराम जूली ने बहुत ज्यादा किया है और ये तो ये मान लो एक तरफी जीत है इसकी, तो कोई हराने वाला ही नहीं है इसको। तो अच्छा आदमी है, अच्छा काम किया है, बहुत अच्छा सबके दिलों में बस रहा है टीकाराम जूली। हमारे लाडले मंत्री टीकाराम जूली जी है। हाँ, कोई भी ब्याह हो, शादी हो, मौत जहमत हो, कुछ भी कोई प्रोग्राम करे तो टीकाराम जूली जी वहीं एक फोन में आते हैं।
हाँ जी साहब, वो मिलनसार आदमी, मुख्य बात यह है कि मिलनसार आदमी, कोई भी चला जाओ, छोटा बड़ा, उसमें गरीब अमीर की कोई वो नहीं है, अच्छा आदमी है कुल मिला के, इसीलिए उनको वोट मिलेंगे। आज
कहीं कहीं ऐसा तो नहीं राजस्थान के अंदर मोदी फैक्टर काम कर जाए?
अब वो तो अब पीछे की बात है, देखी जाएगी, वो तो मोदी फैक्टर करेगा, आ, भाई आ, गहलोत फैक्टर काम करे, कौन करे। राजस्थान में तो मेरा अंदाज जहां तक गहलोत की सरकार बनेगी और, और कोई सरकार नहीं काम।
मो-, मोदी का यहाँ कोई फैक्ट काम नहीं करेगा। यहाँ सीधी पार्टी हमारी कांग्रेस है, इन्होंने काम किया है, विकास किया है और दोबारा रिपीट होगी, सौ परसेंट रिपीट होगी, पार्टी रिपीट होगी कांग्रेस। गहलोत जी आएंगे, सौ परसेंट आएंगे।
यहाँ तो राहुल का फैक्ट काम करेगा, कांग्रेस पार्टी को लेके आएंगे और 24 में भी दिल्ली में कांग्रेस पार्टी को। हाँ, अनूप कुमार शर्मा अकबरपुर, यहाँ टीकाराम जूली यहाँ से सॉलिड निकले पड़े।
चलिए फिलहाल जनता की राय आप लोगों को दिखाई, नेताओं से भी बातचीत हो रही है, दौर लगातार जारी है दंगल राजस्थान का और चुनाव परिणाम के बाद में पता चलेगा कौन किस पर भारी है। सभी नेता जीत का दावा कर रहे हैं, लेकिन दावे खोखले नजर आएंगे जिस दिन परिणाम आएगा। फिलहाल बीजेपी पार्टी की तरफ से जो प्रत्याशी हैं जयराम जाटव हैं और कांग्रेस प्रत्याशी हैं टीकाराम जूली, जिनका नाम बच्चे बच्चे की जुबान पर है। प्रत्येक गांव के अंदर हमने जब अपने, अ, दंगल राजस्थान के व्यू देखे जाकर तो लगता है कि टीकाराम जूली ने अपनी पकड़ मजबूत कर रखी है, लेकिन बीजेपी पार्टी ने बहुत कुछ सोच समझकर जयराम जाटव को मैदान में उतारा है, उन पर दाव खेला है। लेकिन जयराम जाटव, अ, की बेटी जो मीना जाटव, वो भी चुनाव मैदान में है और जयराम जाटव का ये बयान है कि उनकी बेटी को जानबूझकर किसी के द्वारा चुनाव में उतारा गया है ताकि वोट बटोरे जा सके, लेकिन कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये उनका कहना है जाटव का। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही और ऐसे ही देखते रहें दंगल राजस्थान का।